तो गाइस आज का जो लेक्चर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि convert time stamp into date format, ठीक है। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आ जाती है टाइम स्टैम्प को कन्वर्ट करने के लिए कि डेट फॉर्मेट में हम कैसे निकालें, ठीक है। तो टाइम स्टैम्प जो होता है, जैसे कि आपने डेटाबेस में देखा होगा, तो कुछ इस तरीके से टाइम स्टैम्प होता है जिसमें आपकी डेट होती है एंड then timing भी होता है। तो इसमें से हम चाहते हैं पर्टिकुलर डेट ही निकले, तो वो आप PHP में कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं आज आपको करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ अपने यहाँ पर एक फ़ाइल बनाता हूँ, एक index dot P H P, and then मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कोड करूँगा अपना स्टार्ट। सिंपल है, ज़्यादा नहीं दिमाग मारना पड़ेगा आपको। जैसा कि आप जानते होंगे कि आपने पढ़ा होगा डेट टाइम, ठीक है, डेट टाइम। तो इसमें क्या होता है, लाइक मैं मान के चलिए अभी यहाँ पर क्या है, कस्टम रख लेता हूँ, ठीक है। ये वाला मैं कॉपी करके यहाँ पर रख लेता हूँ, इसमें मैं आर एक स्ट्रिंग पास कर देता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, date is equal to new, ये मेरा बन गया डेट टाइम, ठीक है। तो आप चाहें इसे डायनेमिकली ले सकते हैं डेटाबेस से, उससे कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। एंड then अब आपको करना क्या है, इसमें से ओनली ये डेट निकालनी है। तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर करना है, आ, मैं निकाल लेता हूँ फॉर्मेट डेट, ठीक है। इस वेरिएबल में मैं क्या करने वाला हूँ, डॉलर डेट नाम का जो वेरिएबल है उसमें से मैं क्या करने वाला हूँ, एक मेथड होता है इसके पास फॉर्मेट नाम का, इसमें मैं क्या करूँगा, यहाँ से आ, पास कर दूंगा, मेरे को ईयर चाहिए इसमें, एंड then month चाहिए, एंड then D चाहिए, ठीक है। डी मतलब डेट। एंड then मैं यहाँ पर इको करा दूंगा डॉलर फॉर्मेट डेट, ठीक है। एंड then मैं यहाँ पर जो है फाइल को रन करता हूँ, local host local host slash and then मेरे फोल्डर का जो नाम है वो है P H P coder and then index, ठीक है। तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पर जो है आपको जो है ओनली डेट मिल रही है, ठीक है। पहले क्या था, यहाँ पर जो है काफ़ी मतलब प्रॉब्लम होती है जब भी बिगिनर्स जो होते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर जो अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मेरे को जो कंपनी में प्रॉब्लम फेस होती है वो मैं यहाँ पर सॉल्व आउट करता हूँ। जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसका सॉल्यूशन बड़ी मुश्किल से मिलता है, तो वो मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। तो I hope कि आपको यार वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड then like ठोकें एंड then share करें, जिससे कि काफ़ी लोगों की ये प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो। तो thank you, मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स में।